हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Uttarakhand Post पर। उत्तराखंड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले Uttarakhand Post पर। साथ ही उत्तराखंड से जुड़े रोचक वीडियो देखने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।
10 मार्च को उत्तराखंड विधानसभा चुनाव के नतीजे आने से पहले भाजपा और कांग्रेस अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। इस बीच कांग्रेस को लेकर बड़ी खबर मिल रही है कि कांग्रेस अपने जिताऊ उम्मीदवारों को नतीजों से पहले ही किसी टूट से बचने के लिए सेफ हाउस में भेज सकती है। खबर है कि कांग्रेस अपने इन उम्मीदवारों को राजस्थान और छत्तीसगढ़ राज्यों में भेज सकती है, जहां पर वर्तमान में कांग्रेस पार्टी की ही सरकार है। बताया जा रहा है कि कांग्रेस ने इसकी तैयारी भी कर ली है। एक दिन पहले ही हरीश रावत ने कहा था कि इस बार वह भाजपा को कोई खेल नहीं करने देंगे और भाजपा को उसके मंसूबों में नाकामयाब करने के लिए कांग्रेस पार्टी पूरी तरह सतर्क है। पूर्व सीएम से जब यह पूछा गया कि क्या उत्तराखंड में जीते हुए विधायकों को कहीं और शिफ्ट किया जाएगा, तो हरीश रावत ने कहा कि इस बार भाजपा को वह खेल खेलने का मौका नहीं देंगे। रावत ने कहा कि कांग्रेस को 40 से अधिक सीटें मिलेंगी। हरदा ने दावा किया कि राज्य में कांग्रेस पूर्ण बहुमत से सरकार बनाने जा रही है। हालांकि पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ऐसी किसी भी संभावना से साफ इनकार कर रहे हैं। गोदियाल कहते हैं कि उन्हें कोई डर नहीं है, लेकिन भाजपा येन केन प्रकरण सत्ता प्राप्त करना चाहती है। गोदियाल कह रहे हैं कि 2016 में भाजपा ने जो किया वह बताता है कि वह हर हाल में सत्ता प्राप्त करना चाहती है। वह कर्नाटक, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि भाजपा के लिए सत्ता के आगे कोई नैतिकता नहीं है। दरअसल उत्तराखंड के संभावित चुनावी नतीजों के बारे में कहा जा रहा है कि अधिकांश सीटों पर बीजेपी और कांग्रेस में कड़ा मुकाबला है। सियासी जानकारों का मानना है कि हालात 2012 वाले हो जाएं तो कोई अचरज वाली बात नहीं होगी। 2012 में कांग्रेस 32 और भाजपा 31 सीटों पर सिमट गई थी। अगर ऐसा होता है तो दोनों ही पार्टियां सरकार बनाने के लिए जोड़-तोड़ करेंगे। इसलिए कांग्रेस ऐसी किसी स्थिति से बचने के लिए पहले ही अपने जिताऊ उम्मीदवारों को राज्य से बाहर शिफ्ट करने की सोच रही है।
उत्तराखंड से जुड़ी ऐसे ही रोचक वीडियो और खबरें सबसे पहले पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।